हेलो एवरीवन, दोस्तों आप में से कई लोग ये जानना चाहते थे कि सिलेक्शन के बाद मेरे लाइफ में क्या-क्या चेंजेस आए हैं, इसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊं। और मैंने खुद अपने पिछले कई सारे वीडियोस में ये कहा है कि दोस्तों एक बार अपना सिलेक्शन ले लीजिए और इस सिलेक्शन के थ्रू आप अपनी लाइफ को बदल सकते हैं। तो इस स्टेटमेंट के बाद कई सारे लोग कंफ्यूज होते थे कि आखिर एक गवर्नमेंट जॉब के बेसिस पे अपनी लाइफ कैसे आप बदल सकते हो। तो इसी के बारे में आज कुछ मैं बातें करूंगा, कुछ चीज़ें शेयर करूंगा मैं अपने पर्सनल लाइफ से, क्या-क्या चीज़ें बदली है मेरे पर्सनल लाइफ में पिछले कुछ महीनों में। I think ये चीज़ें आपको थोड़ी मोटिवेट करेंगे। तो बिना देर किए शुरू करते हैं इस वीडियो। शुरू करने से पहले दोस्तों मैं एक बात क्लियर कर दूं कि मैं बिलोंग करता हूं एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से। फाइनेंशियली हम लोग बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल रहे हैं। हालांकि पिछले कुछ वक्त से भगवान की कृपा रही है, आप लोगों के सपोर्ट और प्यार की वजह से मैं सपोर्ट कर पाया हूँ थोड़ा फैमिली को, तो अब हम लोग थोड़ा फाइनेंशियली थोड़े ठीक हैं। तो जो भी मेरा पर्सपेक्टिव है, जो भी मेरी थिंकिंग है या जो भी मेरा एक्सपीरियंस है पिछले कुछ महीनों का, वो उस चीज़ पे बेस्ड है कि एक लड़का जो कि एक लोअर मिडिल क्लास का लड़का है वो क्या फील करेगा, उस पर बेस्ड है। एंड I am sure कि आप में से मैक्सिमम लोग जो प्रिपेयर कर रहे हैं इस एग्जाम के लिए वो लोअर मिडिल क्लास से ही बिलोंग करते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों। जिस दिन आपका रिजल्ट आता है, से कि मेरा रिजल्ट आया था 8 अप्रैल 2022 को, तो उस दिन से लेके ज्वाइनिंग तक के बीच का जो पीरियड होता है ना, वो आपके लिए सबसे ज़्यादा खुशी का मौका होता है। ज्वाइनिंग के बाद तो आपको काम करना है तो उसका एंजॉयमेंट अलग है, लेकिन ये जो पीरियड है ये आपके लाइफ में ये पीरियड फिर कभी नहीं आ सकता है। हो सकता है कोई बेटर आप जॉब ज्वाइन कर लो तो फिर उसकी फीलिंग अलग होगी, बट ये पीरियड में जो आप एंजॉय करते हो ये लौट के नहीं आता है लाइफ में। सबसे बड़ा चेंज जो मैंने फील किया है अपने आप में रिजल्ट के आने के बाद, वो मुझे लगता है कि मेरे सेल्फ कॉन्फिडेंस में हुआ है। मुझे लगता है अभी मैं इस पोजीशन में हूँ कि मुझे लगता है कि और भी बहुत सारे बड़े टारगेट्स को मैं एम कर सकता हूँ। पहले ये फीलिंग नहीं आती थी, पहले लगता था कि बस SSC CGL किसी तरीके से क्रैक हो जाए, कोई भी 2400 ग्रेड पे की भी कोई जॉब लग जाए तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। उस टाइम इतनी ही सोच थी। लेकिन अब अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस, जो अपना जो व्यू होता है, मेंटेलिटी होती है, वो बहुत एक्सपेंड कर गई है और एक बहुत ही पॉजिटिव चेंज आया है पर्सनैलिटी में। ऐसा लगता है कि आई कैन डू एनीथिंग. वो एक अंदर से जो कॉन्फिडेंस होता है ना, जो कि पहले नहीं था, वो अब आ गया है। इसके अलावा फैमिली बहुत खुश है। किसी भी फैमिली मेम्बर से मैं मिलता हूँ, या तो वो अपने घर के हैं या फिर क्लोज रिलेटिव्स भी जो हैं, तो बहुत खुश होते हैं बात करके या देख के। बहुत सारे ऐसे फैमिली रिलेटिव्स जो कि थे रिलेशन में बट उनसे आज तक मेरी बात कभी नहीं हुई थी, वो भी अब काफ़ी फ्रिक्वेंटली बात करते हैं, तो वो भी देख के काफ़ी अच्छा लगता है। सोशल रिस्पेक्ट भी बहुत ज़्यादा मिला। अभी मैं जहाँ पे रहता हूँ वहाँ पे जितने लोग हैं हमारी सोसाइटी में, अगर कोई देखते हैं तो you know एक पॉजिटिव नज़रिए से देखते हैं, अच्छा लगता है। कोई अगर उस तरीके से आपको देखता है या आपसे बातें करता है तो काफ़ी अच्छे तरीके से बात करते हैं, बहुत अच्छा बिहेवियर, जो कि पहले कभी कोई टोकता भी नहीं था, तो भी अब बहुत प्यार से बात करते हैं, या जो हमेशा इंसल्टिंग वे में बात करते थे वो भी अब शाबाशी देते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। अब इसके अलावा एक चीज़ यहाँ मेंशन मैं ये भी करना चाहूँगा कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि थोड़ा जेलस भी हो जाते हैं। You know पहले वो हमेशा डिस्करेज करते थे, डिमोटिवेट करते थे, मजाक उड़ाते थे, you know कि होने से रहा तुमसे तो लगे रहो रहो 5 साल लगा दिए और 5 साल लगाओ तब भी कुछ होने वाला है नहीं, इस टाइप की चीज़ें।
लेकिन जब से रिजल्ट आया है तब से उनका कॉल भी नहीं आया है। तो I can feel, मैं हर सब कुछ प्रत्यक्ष रूप से सामने होने की ज़रूरत नहीं होती कि चीज़ आप फील भी कर लेते हो। कुछ लोग तो सामने से भी दिखते हैं और कुछ लोग पीछे से भी, तो वो जेलसी भी होती है कुछ लोगों को। तो उसको भी अगर आप थोड़ा सा इंजॉयमेंट के व्यू से देखो, कुछ लोग उसको ऐसा देखते हैं कि बुरा लगता है कि कोई अगर आपसे जेलसी कर रहा है तो आपको बुरा लगता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उसको इंजॉय करते हैं। तो आपके मेंटेलिटी के ऊपर है कि आप उसको किस तरीके से लेते हो। अपार्ट फ्रॉम that income जो है वो भी इंक्रीज़ हुई है जब से मेरा रिजल्ट आया है उसके बाद से। और सबसे बड़ा चेंज जो मेरे अंदर आया है वो ये है कि अब मैं टेंशन फ्री हूँ। एक ऑब्लिगेशन था मेरे अंदर कि मुझे फैमिली के लिए कुछ करना है, तो वो चीज़ अब पूरी हो गई, फैमिली कंप्लीटली सेटिस्फाइड है और अब मैं वो करने के लिए आज़ाद हूँ जो कि मुझे करना है, जिस जो करके मुझे खुशी मिलती है। अब मुझे आ, कोई ऑब्लिगेशन नहीं है मेरे ऊपर। जो एक एक होता है ना कि फैमिली के लिए कुछ करना है, वो जो नीयत होती है, तो वो मैंने कर दिया है। फैमिली बहुत खुश है, बहुत सेटिस्फाइड है, तो अब मैं बिल्कुल टेंशन फ्री होकर उस चीज़ को फॉलो कर सकता हूँ जो मैं करना चाहता हूँ। अभी जो कुछ भी मैं अचीव कर पाया हूँ, जॉब कैसी अच्छी बुरी है मुझे उतना डिटेल नहीं पता, लेकिन कहते हैं ना सक्सेस, तो सक्सेस मुझे मिली है। लोग कह रहे हैं कि मुझे सक्सेस मिल गई है, तो वो सक्सेस को मैं प्रत्यक्ष रूप से देख पा रहा हूँ। जब अपने पेरेंट्स का जो हंसता हुआ चेहरा आप देखते हो ना, तो वो वही है सक्सेस। आई थिंक उसके अपार्ट कुछ और सक्सेस नहीं हो सकती उससे बियॉन्ड। जब लाइफ में पहली बार मैं पापा को रोते हुए देखा, मम्मी को उतना खुश देखा, तो सोचा कि यार मतलब और कोई तरीका है कि यार और इनको खुश किया जाए। <laughs> तो मुझे याद है कि जब मैं प्रिपेयर कर रहा था तो सोचता था कि एक बार सिलेक्शन हो जाएगा ना तो ये करूँगा, वो करूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा। उस टाइम लगता था कि बस ये ख्याल ही रह जाएंगे और कभी उम्मीद सोचा नहीं था कि पूरा होगा और इस तरीके से पूरा होगा। मतलब सब कुछ काफ़ी ड्रीमी है। तो बस यही मैं कहता हूँ दोस्तों कि मेहनत करते रहो और शायद इस बार आपने जो एक्सपेक्ट किया था आपको वो भी ना मिल पाए, लेकिन अगला अटेम्प्ट जो होगा उसमें आपको शायद वो मिल जाए जो आपने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। बिल्कुल दिल से मैं एक बात बोल रहा हूँ, जितना ज़्यादा आपका स्ट्रगल है ना अभी, जितना ज़्यादा आप स्ट्रगल कर रहे हो, परेशानियाँ फेस कर रहे हो, सक्सेस आने के बाद उसकी खुशी उतनी बड़ी होगी। ये बिल्कुल लिटरल बात है, ये फिलोसफिकल बात नहीं है। जितना आप स्ट्रगल अभी करोगे उतना ज़्यादा इंजॉय करोगे आप उस टाइम को। अगर मैं दो अटेम्प्ट में फेल नहीं हुआ होता तो इस तो अभी जो मैं फील कर रहा हूँ या अभी जो चीज़ें बदली हैं मेरे आसपास, वो उसकी फीलिंग उतनी नहीं होती शायद। अगर पहले अटेम्प्ट में ही मैं सेलेक्ट हो जाता, ठीक है, मतलब फाइनेंशियली हम लोग और वेल ऑफ हो जाते, खुशी भी थोड़ी बहुत होती, लेकिन अभी जो मैं फील कर पा रहा हूँ पिछले कुछ महीनों से, वो फीलिंग तो बिल्कुल नहीं हो पाती। तो जो भी स्ट्रगल आपको है उसको फेस करो, उससे बचो मत, क्योंकि यही वो चीज़ है जो कि आपके सक्सेस को इन्हेंस कर देगी बहुत ज़्यादा इन द फ्यूचर. हालांकि कुछ लोगों के ऐसे कमेंट्स भी मुझे दिखे थे कि यार साठ सत्तर हज़ार रुपए की नौकरी करके क्या कर लोगे, बिजनेस करो, लाखों कमाओ, तब कोई बड़ी बात है, ये नौकरी तो बहुत छोटी सी चीज़ है। तो दोस्तों बात यही है कि नौकरी और पैसा ही सब कुछ नहीं होता है, ठीक है। अभी मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं कि अभी ना जो लाखों रुपए कमा रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं गांव लेवल पे, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया था कि नौकरी से बेटर कुछ नहीं है, जितना टेंशन, क्योंकि हम लोग अगर बिजनेस करेंगे भी तो लोकल बिजनेस से करेंगे ना, लाइक अपने एरिया में बेस्ड, तो उसमें जितना टेंशन, जितनी परेशानी होती है, जितना आपका आप उड़े हुए होते हो, आपको टाइम नहीं मिलता है बिल्कुल भी, तो उसके सब्स्टिट्यूट में जो पैसा मिलता है वो कभी आपको वर्थ नहीं लगेगा। अभी मैं ही अगर एक बिजनेसमैन बन जाता, मेरा बिजनेस अगर थोड़ा सक्सेस कर जाता, तो पेरेंट्स को इतनी खुशी थोड़ी होती, ऐसा नहीं होता है। तो ऐसा नहीं है कि जो बिजनेसमैन है वही बहुत खुशहाल हैं या जो जॉब कर रहे हैं वही बेस्ट, ऐसा कुछ नहीं है। सब अपनी लाइफ जी रहे हैं अच्छे से, सबके लाइफ में उतार चढ़ाव हैं, उसको एक्सेप्ट कीजिए। आपके लाइफ में जो कमियां हैं उसको एक्सेप्ट कीजिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ दूसरों को देख के बस आप परेशान रहिए। आपको अपने लिए एक आपको टारगेट सेट करना है, उसके लिए आपको हसल करनी है, फाइट करनी है, मेहनत करनी है, और जब उसको वो पूरी हो जाए तो फिर आपको खुशी मनानी है। जब अगर पहले फेल होते हैं तो थोड़ा दुख दुख ही हो जाइए और एफर्ट करिए, जब सक्सेसफुल हो जाए तो खुशी मनाइए। तो बस इतनी सी है कहानी, बाकी ज़्यादा कुछ तो मैं क्या ही बताऊँ। पर्सनल लाइफ में चेंजेस यही सब हैं, और भी कुछ कुछ माइनर चेंजेस हैं। बाकी अल्टीमेटली अचीवमेंट ये है कि मेरे रिलेटिव्स बहुत ज़्यादा खुश हैं, मेरे फैमिली बहुत ज़्यादा खुश हैं, और मैं भी ये देख के काफ़ी खुश हूँ। और अब मैं आज़ाद हूँ, मैं जो कुछ भी करना चाहता हूँ अब मैं कर सकता हूँ, मुझे कोई बिना किसी टेंशन के किसी से मुझे पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो अल्टीमेटली सबसे बड़ा चेंज यही है। तो I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद आई पता नहीं कैसा आपको फील हो रहा हो या कैसा आपको लगा हो, बट बस मैंने एक्सप्रेस किया जो मेरे दिल में है, और I wish कि आप भी ये चीज़ फील कर पाएँ, क्योंकि रिलैक्सेशन से बड़ी खुशी और कुछ नहीं होती। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।